जय शनिदेव, जय श्री कृष्ण। चंद्र ग्रहण इस बार शरद पूर्णिमा पर 28 अक्टूबर को लगने जा रहा है। देर रात्रि में ये चंद्र ग्रहण लगेगा। रात्रि के एक बज के पाँच मिनट से लेकर के रात्रि में ही समाप्त हो जाएगा दो बज के चौबीस मिनट तक। क्योंकि ये चंद्र ग्रहण भारत में दिखाई देगा तो सूतक जो है वो दो बज के बावन मिनट से दोपहर में लग जाएगा। चंद्रमा आपके मन को प्रभावित करता है, आपके तन को प्रभावित करता है, इस पृथ्वी पे जहां भी जल है वहां भी प्रभावित करता है। सुना ही होगा आपने, ओशन टाइड्स जो है वो चंद्रमा की वजह से ही आती है। लो टाइड, हाई टाइड उसी वजह से होता है। हमारे शरीर के अंदर भी लगभग 60% वाटर है और हम भी इसीलिए चंद्रमा से बहुत ज़्यादा प्रभावित होते हैं। हमारे मूड स्विंग्स, हमारे मूड, हमारे इमोशंस, हमारी बॉडी, हमारी बॉडी की हेल्थ, नरिशमेंट, ये सभी चीज़ें चंद्रमा से प्रभावित होती हैं। अब इस चंद्रमा को ग्रहण लग जाएगा तो हमारे ऊपर, हमारे मन पर, हमारे तन पर क्या प्रभाव होगा, यही आज जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। जो लोग भी दिल्ली में रहते हैं, पटेल नगर के आसपास हैं, उन सभी के लिए निमंत्रण है। हम 28 अक्टूबर को और हर पूर्णिमा पे प्रभु का एक सुंदर कीर्तन रखने वाले हैं, जहां हम ज्ञान की चर्चा करेंगे, प्रेम की चर्चा करेंगे और भगवान के नाम का संकीर्तन करेंगे। तो जो भी पटेल नगर दिल्ली के आसपास है, हमारी साधना स्थली पे ज़रूर आए। शाम 4 से 6 ये कीर्तन किया जाएगा और प्रभु की कृपा प्राप्त करें, अपने मन को आनंदित करें और जीवन में उन्नति करने के लिए इसमें शामिल ज़रूर हो। जो लोग आ नहीं सकते हैं, बाहर बैठे हैं, वो शिष्य भी चिंता ना करें। यूट्यूब पर 4 से 6 आप हर पूर्णिमा पर हमें लाइव देख सकते हैं। ये एक कॉमन राशिफल है, लेकिन मुझे पूरा विश्वास है जो भी प्रभु मुझे आभास रूप में बताते हैं, इंट्यूशन से बताते हैं, वो कोई ना कोई मैसेज आपसे ज़रूर मेल खाएगा, वो आपके लिए ज़रूर होगा। इसीलिए मैं बार-बार मेहनत करके आपके लिए आती हूँ, समय निकाल के, और आपको गाइडेंस देने की कोशिश करती हूँ। आप इस राशिफल के माध्यम से जो भी हमारे चैनल Graho ki Baat पे डलता है उससे गाइडेंस लें, ताकि आपका जीवन जो है वो बेहतर हो सके, आप आने वाले कल को लेकर के जो चिंता में है उससे मुक्त हो सके। बाकी पर्सनली अगर आपकी लाइफ में कोई दशा खराब चल रही है, आपको किसी भी प्रकार की दिक्कत आ रही है, आप चिंता मत करो, आपकी गुरु माँ हमेशा आपके साथ है। मैं आप सभी लोगों के लिए हर गुरुवार एवरी थर्सडे को फ्री जनता दरबार में लगाती हूँ, जिसमें बिल्कुल निशुल्क सेवा होती है जन्म कुंडली देखने की। हम कोई फीस नहीं लेते हैं।
और जो लोग उपाय करने में भी असमर्थ हैं, उनके पास पैसे नहीं है कि वो रत्न पहन सकें, पैसे नहीं है कि वो कोई महंगी पूजा करा सकें, उन सभी को भी निशुल्क मैं वहाँ पर उपाय देती हूँ। केवल एक नारियल लेकर के आपने आना है, लाल कपड़े में बांध करके, सवा मीटर लाल कपड़े में, और वो मेरे पास लेके आए। उसी समय तत्काल जो भी प्रभु ने अब तक मुझे शक्ति दी है, सिद्धि दी है, उससे मैं सिद्ध करके आपको दूंगी प्रयोग करने के लिए। उसे आप प्रयोग करोगे, ज़रूर आपके जीवन में कष्ट जो है वो कम हो। कुंभ राशि वालों, 28 अक्टूबर के आसपास आपके लिए जो दिखाई दे रहा है वो ये है, कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है आपको थोड़ा सा कष्ट ज़्यादा हो रहा है। आप सोच रहे हो क्योंकि शनि अभी बिल्कुल ही वक्री होने से हटने वाले हैं 4 नवंबर को, तो जाते जाते मेहनत बहुत करा रहे हैं आपसे, उसकी वजह से शारीरिक कष्ट आपको हो रहा है, पूरी बॉडी में पेन रहना, दिमाग काम नहीं करना, कुछ समझ नहीं आना, तो ऐसी कुछ चीज़ें आपके साथ हो रही हैं। पूरे शरीर में आपको चुभन सी भी महसूस हो सकती है, कुछ लोगों को जलन सी भी महसूस हो सकती है, ऐसी चीज़ें दिखाई दे रही हैं। आप चिंता मत करो, थोड़ा सा समय है, जैसे ही शनि ठीक होंगे वैसे ही आपको लाभ होगा। और फिलहाल अभी जो ये ग्रहण के आसपास का जो समय है ये आपके लिए अच्छा है। इस समय में अगर आप कोई विश मांगते हैं, कोई अपना आप सोच के कोई इच्छा आप रखते हैं, पुरानी इच्छा मुझे लग रहा है कैंसिल होने वाली है आपकी, आप बहुत समय से कोई इच्छा सोच रहे थे वो हुई नहीं है, लेकिन चिंता मत करो, कोई नई इच्छा इस समय में सोचो, वो नई इच्छा आपकी पूरी हो सकती है। ये समय उसके लिए बहुत अच्छा है। कुछ लोग चंद्र ग्रहण के बाद अपने रेस्ट से बाहर निकलेंगे, अच्छा रेस्ट लेंगे, आपको अच्छी नींद आएगी उस समय, और रेस्ट आपका अच्छा होगा तो सुबह उठ के आप अपने आप को बेहतर महसूस करेंगे, रिफ्रेश महसूस करेंगे। कुछ लोगों के लिए ऐसा दिख रहा है। कुंभ राशि की जो लेडीज़ हैं वो लोग मुझे पार्लर जाती हुई इस समय में दिखाई दे रही हैं। अपने चेहरे पे कुछ कुछ तो आप अच्छा कर ही रहे हैं, चाहे वो आपका मेकअप हो, आपका बाल हो, कुछ आप अपने लुक्स को इन्हांस करने के लिए कर रहे हैं, ऐसा दिखाई दे रहा है। इस समय में बाहर जाने की एडवाइस नहीं दूंगी आपको। इसके आसपास अगर आपकी कोई जर्नी है, आपको कहीं जाना है, कोई यात्रा करना चाहते हैं, टाल दीजिए। इस समय में यात्रा बिल्कुल भी उचित नहीं होगी है। कुछ लोगों को बैक में प्रॉब्लम इस समय में महसूस हो सकती है, आपकी पीठ में दर्द रह सकता है, back side of the body में पेन हो सकता है, ज़्यादा प्रॉब्लम बढ़ सकती है वहाँ, तो आप पहले से ही उसके लिए थोड़ा उपचार करके चलें। बाकी कुछ लोग यही हैं ऑफिस में थोड़े ज़्यादा परेशान हो रहे हैं या अपने जॉब में या बिजनेस में ज़्यादा परेशान हो रहे हैं, क्योंकि ज़्यादा मेहनत आपको करनी पड़ रही है, तो वो आप अपनी क्षमता से ज़्यादा क्योंकि मेहनत कर रहे हैं या आपसे करवाई जा रही है अपने सीनियर्स के प्रति, और उसके बाद भी वो खुश नहीं हो रहे हैं, तो वहाँ से आप थोड़े से निराश हैं, परेशान हैं। लेकिन इस चंद्र ग्रहण पे आपका जो बॉडी है वो थोड़ा सा रेस्ट कर लेगा और उसके बाद आप थोड़ा रिफ्रेश महसूस करेंगे।
मैं पंजाब से बोल रही हूँ रेखा। मेरी परिस्थिति बहुत खराब सी। मेरे मुंडा लड़ाई करता, कुड़ी लड़ाई करती। मेरे घर का कहानी बहुत बिगड़ी सी। जब से गुरु माँ कोले आई, गुरु माँ मैनू नौ नग का छाप दिया। ओदे नाल मेरी कहानी घर की सेट हो गई। मुंडा बाहर चला गया, कुड़ी का रिश्ता हो गई। मेरी ज़िंदगी हुन अब सुखी है।
माँ के दया से।
अगर आपके ग्रह बहुत समय से भारी चल रहे हैं, आप बहुत परेशान हैं, समझ ही नहीं आ रहा है क्या करें क्या नहीं करें, कहीं से भी आराम नहीं हो रहा है, चिंता मत करो। अपने नाम से या अपने परिवार के मुखिया के नाम से ये जो महायज्ञ आयोजित हो, होगा 31 दिसंबर 2023 को, रविवार का दिन है, वहाँ पर आकर के आप आहुति दें या ऑनलाइन घर बैठे भी आप आहुति प्रदान कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए जो नंबर आ रहे हैं उस पर आप संपर्क करें, अपने नाम से आहुति दें। जिन लोगों की दशा ज़्यादा ही खराब चल रही है वो नवग्रह कथा जो उस दिन होगी उसका श्रवण करें, उसमें मुख्य यजमान भी बन सकते हैं। कहते हैं जो भी व्यक्ति नवग्रह देवताओं की कथा का श्रवण करता है, नवग्रह उनसे प्रसन्न होते हैं, उनके परिवारजनों से प्रसन्न होते हैं, उनके घर में सुख शांति देते हैं। चंद्रदेव आप पर कृपा बनाए रखिए, इस ग्रहण का कोई दुष्प्रभाव आप पर ना हो, आपके बच्चों पर ना हो, ऐसी मैं प्रभु से प्रार्थना करती हूँ। आप सभी को आशीर्वाद देती हूँ। जय शनिदेव, जय श्री कृष्ण।